नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है NKP Production में। तो आज जो मैं नोटिस देना जा रहा हूँ आप सबको, ये थोड़ा सा शॉकिंग न्यूज़ तो आपके लिए होगा। आप ब्लेम भी कर सकते हो, लेकिन ब्लेम नहीं हो सकता है क्योंकि ये नोटिस ऑफिशियली तौर पे आया है। तो चलिए मैं अभी इसमें सारा डिस्कस करना चाहूँगा। आपके पास बहुत सारे पॉइंट होंगे, तो मैं सारा पॉइंट को एक एक करके लेकर के अभी क्लियर करना चाहूँगा। तो सबसे पहली बात है, डिस्कस करते हैं इस टॉपिक पर कि टॉपिक में क्या बताया गया है कि offline classes newly admitted student जो हैं UG sem-1 के, मतलब कि अभी जो स्टूडेंट का एडमिशन हुआ है आर्ट्स कॉमर्स साइंस में, उनका जो क्लास जो है 19/10/2022 से स्टार्ट हो जाएगा, मतलब कि 19 अक्टूबर 2022 से स्टार्ट हो जाएगा। आज पर फॉलोइंग शेड्यूल, शेड्यूल जो दिया गया है B.A. Girls and boys section 12:30 बजे से, मतलब B.A. जो बॉयज़ सेक्शन में जिनका एडमिशन हुआ है उनका बॉयज़ में क्लास चलेगा, गर्ल्स सेक्शन में जिनका हुआ है उनका गर्ल्स सेक्शन में चलेगा, वो भी 12:30 बजे से चलेगा। वहीं B.Sc का बात करें तो B.Sc का आपका बॉयज़ सेक्शन में ही चलता है, वो 12 बजे नून से चलेगा, मतलब कि दोपहर 12 बजे से। वहीं B.Com की बात करें तो गर्ल्स सेक्शन और बॉयज़ सेक्शन का 9:30 बजे से होगा। बहुत बच्चों का क्वेश्चन था क्लास स्टार्ट नहीं हो रहा है, लेट हो रहा है। चलिए क्लास आपके लिए स्टार्ट हो चुका है। थोड़ा सा इसमें आपको ये चीज़ है कि टाइम नहीं दिया गया है आपको, पहले नोटिस नहीं दिया गया है। मारवाड़ी कॉलेज में पहले ऐसा होता था कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता था, उसके बाद में क्लासेस होती थी, तो सब यही एक्सपेक्ट करके बैठ रहे थे, लेकिन थोड़ा सा कॉलेज ने आपको शॉक किया है, तो ये नोटिस निकाल दी गई है। और नोटिस भी निकाला गया है 18/10/2022 को निकाला गया है, मतलब एक दिन पहले निकाला गया है, ये नहीं कि 4-5 दिनों का आपको टाइम दिया गया है। तो इसमें मेरे पे ब्लेम मत डालना आप लोग, मैं सिर्फ आपके माध्यम, अप-, मैं अपना पॉइंट आपके माध्यम से रख देता हूँ, और आपका है कि आपका जो है मेरे पास जो भी नोटिस आता है मैं आपको नोटिस प्रोवाइड कर देता हूँ। मेरे अंडर में कोई मैनेजमेंट सिस्टम नहीं है, मैं उस कॉलेज से निकल चुका हूँ। तो चलिए मैं अभी आपको अभी आगे के बताता हूँ कि इसमें आपको है कि बहुत सारा पॉइंट होगा कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कब होगा। तो बात करें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का, तो उसके लिए कोई भी नोटिस अभी कॉलेज के वेबसाइट पे नहीं आया है। बहुत बच्चे को लग रहा है कि ये फेक है, फेक नहीं है, बिल्कुल भी फेक नहीं है। क्यों नहीं है फेक? क्योंकि कॉलेज के ऑफिशियल वेबसाइट में ये नोटिस डाल दी गई है। अ, इसमें प्रिंसिपल के भी सिग्नेचर है, वो भी 18/10/2022 का ही सिग्नेचर है। मतलब मैनेजमेंट की ओर से डिसाइड किया गया है कि आपका क्लास 19 तारीख से स्टार्ट हो जाएगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का कोई भी अपडेट अभी तक नहीं आया है। जैसे ही आएगा मैं आपको अपडेट करूंगा। मतलब आप क्लास अटेंड कर सकते हैं। बहुत मन, बहुत लोगों के मन में होगा कि हमने ड्रे-, ड्रेस भी अभी नहीं सिलाया है, अभी ये भी नहीं किए हैं, तो कहाँ से करवा सकते हैं आप? तो आप ड्रेस आप अपना करवा सकते हैं, सिलवा सकते हैं, तब तक के लिए आपको टाइम मिल जाएगा। अभी आप फॉर्मल ड्रेस में अपना आ सकते हैं, जनरल ड्रेस में आ सकते हैं, उसके लिए कोई बंद-, पाबंदी नहीं किया गया है। अभी आकर के आपका जो है पेमेंट रिसिप्ट, जो भी आपका प्रोसेस है वो कॉलेज के टीचर्स जो हैं सिलेबस का डिस्कस करेंगे, जो भी डिस्कस हो, ओरिएंटेशन हो, जो भी होगा, इंट्रोडक्शन होगा। क्योंकि I think 21 से लेकर के फिर आपका छठ आपका छुट्टी जो होगा, यूनिवर्सिटी की ओर से छुट्टी जो बताई गई है, जो लिस्ट में है, तो लिस्ट के लिए मैं अभी मैं अपडेट कर दूंगा कि छुट्टी कब से कब तक दिया जाएगा आपको, जो दिवाली से लेकर के छठ तक का। तो अभी हमको लगता है कि चार से पाँच दिनों का आपका क्लास चलेगा, उसके बाद छुट्टी हो जाएगी, उसके बाद छठ के बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद फिर प्रॉपर गाइडलाइन से क्लासेस चलेगी। ये मैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा हूँ और जो कि सटीक भी बताता हूँ, क्योंकि थोड़ा सा तो है कि सटीक है, लेकिन ये आपका सरप्राइजिंग कर देगा कि कॉलेज की ओर से थोड़ा सा सरप्राइजिंग आपको किया गया है कि आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से पहले क्लास की नोटिस आ गई है। चलिए अच्छी बात है, क्लास आइए, ज्वाइन कीजिए। जो बाहर में है आप बोलिएगा कि हम नहीं अभी कर पाएंगे, तो ये किसी के लिए पॉसिबल भी नहीं होता कि आप बाहर में हो तो अभी एक ही दिन में आ जाना, लेकिन आप कोशिश करो जितना जल्दी आ सकते हो आकर के क्लास अपना ज्वाइन करो और बने रहें NKP Production के साथ। आपका जो भी दिक्कत होगा कमेंट करके बताइए, मैं कोशिश करूँगा कि आपका पॉइंट को मैं क्लियर कर सकूँ। और अगर ड्रेस नहीं सिलाए हैं तो आपको मैं एक एड्रेस भी दे सकता हूँ कि आपको मैं पॉइंट बता दे रहा हूँ कि कहाँ पर आप ड्रेस सिला सकते हैं। सबसे सस्ता में आपको ड्रेस भी सिला सिला करके दे देगा। कपड़ा आप लेके जाएंगे तो साढ़े सात, साढ़े चार सौ में स्टिकी स्टिचिंग हो जाएगा, मतलब वो सिल देंगे आपका ड्रेस।